आज हम लोग करेंगे kinematics का ग्राफ का दूसरा पार्ट। पहले पार्ट में हम लोग ग्राफ का ऊपर जो बेसिक्स था वो कर लिए थे, ठीक है। तो पिछले वीडियो का पूरा समरी यहाँ पे कर दिया है। जैसे कि स्लोप क्या है, स्लोप का मतलब है change in y and change in x का रेशियो। और यहाँ पे देखो डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ का जो स्लोप होता है वो क्या होता है, वेलोसिटी। यहाँ पे देखो वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप क्या होता है, एक्सेलरेशन, और वेलोसिटी टाइम ग्राफ का एरिया होता है डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। और यहाँ पे देखो एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ का स्लोप क्या होता है, जर्क, और एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ का एरिया होता है चेंज इन वेलोसिटी। और ये है कैलकुलस का कुछ फार्मूला, जैसे कि वेलोसिटी को हम dx dt लिख सकते हैं, एक्सेलरेशन को dv dt लिख सकते हैं, और एक्सेलरेशन का दूसरा फार्मूला a भी हो सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग को ग्राफ का ऊपर अच्छा मतलब कमांड होने के लिए एरिया अंडर the curve का ऊपर कॉन्सेप्ट होना बहुत ही जरूरी है। एरिया अंडर the curve, जैसे
তাহলে সকালে গিয়ে আমি বিকালে বাড়ি আসবো।
ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, और यहाँ पे एक तो एरिया, ये जो ट्रायंगल दिख रहा है इसका पूरा एरिया निकालना है। पकड़ लो जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है वो है 2 यूनिट और जो वर्टिकल डिस्टेंस है वो है 4 यूनिट। तो इसका एरिया क्या हो जाएगा, तो ट्रायंगल के एरिया का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, half into base into height. तो यहाँ पे देखो बेस कितना है 2 और हाइट कितना है 4, तो यहाँ पे हो गया 4 यूनिट स्क्वायर यूनिट, ठीक है। जो ग्राफ में हमेशा ही हम लोग को हेल्प करेगा।
100বার বলতে হবে না, 100 বার বললাম।
यहाँ पे देखो दूसरा और एक तो ग्राफ,
স্টার্ট কর, তারপর ছাড়বো, স্টার্ট কর, তারপর ছাড়বো।
इसका पूरा एरिया अगर निकालना है,
মাথাটা ঘুরে যাচ্ছে।
पकड़ लो यहाँ से इतना दूर तक है 2 यूनिट और ए है 4 यूनिट तक, तो ये रेक्टेंगुलर शेप है। तो रेक्टेंगुलर का एरिया क्या जानते हैं हम लोग, area equal to length into breadth. यहाँ पे देखो लेंथ कितना है 2 और ब्रेथ कितना है 4, टोटल हो गया 8 स्क्वायर यूनिट, ठीक है। अगर यहाँ पे एक स्क्वायर का फॉर्म होता है, पकड़ लो ए भी 2 यूनिट और ए भी 2 यूनिट, तो टोटल इसका एरिया कितना हो गया, 2 स्क्वायर और साइड स्क्वायर, मतलब 4 यूनिट स्क्वायर यूनिट हो गया यहाँ पे भी, ठीक है। Okay, pause the video and note it down. अभी हम लोग देखेंगे दूसरे टाइप का फिगर का एरिया कैसे निकालते हैं, उसके बाद हम लोग ग्राफ का ऊपर न्यूमेरिकल स्टार्ट करेंगे, ठीक है। पकड़ लो कोई भी एक तो आर्बिट्रेरी कर्व है,
আগে আমার কি লেখা আছে?
इस पोर्शन का हमको एरिया निकाल लेना है, ठीक है।
লেখা আছে? তুই কি
तो सबसे पहले क्या करना है, इस पूरा एरिया से एक छोटा सा स्ट्रिप लेना है, ठीक है।
ঠিক করে লেখ।
तो ये छोटा जो एरिया है वो क्या है, DA, और ये वाले इसका लेंथ कितना है, पकड़ लो
লেখা আছে সেরকম লেখো।
dt, और ए कितना है, y, ठीक है। तो टोटल इसका एरिया का जो फॉर्मूला हो जाएगा इंटीग्रेशन dA का y into dt, ठीक है। अगर यहाँ पे लिमिट a से b तक है तो यहाँ पे a से b हो जाएगा, ठीक है ना। ऐसे करके हम कोई भी आर्बिट्रेरी ग्राफ का और कर्व का एरिया निकाल सकते हैं, ठीक है ना। ओके, अभी यहाँ पे देखो ऐसे एक तो ग्राफ दिया हुआ है, ठीक है। यहां से इतना दूर तक पकड़ लो 4 यूनिट है, ठीक है, और ए है 2 और ए कितना है, ए 4 पकड़ लो, ए 6 है, ठीक है ना। तो अभी हम लोग को इसका पूरा एरिया निकालना है, ठीक है। और इसका जो हाइट है वो पकड़ लो 4 यूनिट है। तो एक ट्रेपेजियम का फॉर्म है, तो ट्रेपेजियम का एरिया का फॉर्मूला क्या है, area equal to half into sum of two parallel sides into height, ठीक है। तो हाफ दोनों जो पैरेलल साइड है, एक है ए वाला और दूसरा है ए वाला, ठीक है ना। तो 0 से लेके 6 तक, और यहाँ से देखो 2 से लेके 4 तक, मतलब कितना हुआ 2 यूनिट, और इसका हाइट कितना है 4 यूनिट, मतलब कुल मिला के हो गया 8, मतलब 16 स्क्वायर यूनिट, ठीक है। ये जो फिगर का एरिया हम लोग अभी निकाले, ये सारा कुछ लगेगा हम लोगों को kinematics का ग्राफ पढ़ने में, ठीक है। अभी यहाँ पे देखो जो पहला वाला सवाल है, determine the sign of velocity and acceleration, मतलब वेलोसिटी और एक्सेलरेशन का साइन हमको निकालना है। कौन सा ग्राफ दिया हुआ है? डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ दिया हुआ है, ठीक है। सबसे पहले हम लोग को दो चीज याद रखना है। अगर ग्राफ का चेहरा ऐसे ऊपर की तरफ होगा, यू का तरफ, तो वो पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। अगर ग्राफ का चेहरा मतलब उल्टा यू हो गया तो ग्राफ का जो सिंबल होगा वो होगा नेगेटिव, ठीक है ना। अभी यहाँ पे देखो डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ का स्लोप क्या है? वेलोसिटी, मतलब ए से बी तक जो कर्व दिखाई दे रहा है, यहाँ पे कोई भी एक तो पॉइंट पे टेंजेंट अगर ड्रॉ किया जाए तो हमको क्या मिल जाएगा? वेलोसिटी मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो वेलोसिटी ग्राफ ऊपर की तरफ जा रहा है, मतलब वेलोसिटी यहाँ पे क्या होगा? पॉजिटिव, ठीक है। और यहाँ पे देखो ए जो साइन है ए से बी तक इसका साथ मैच हो रहा है, मतलब एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा? पॉजिटिव। समझ में आ गया। अभी देखो यहाँ पे बी से लेके सी तक, यहाँ पे देखो वेलोसिटी क्या है? पॉजिटिव है, ठीक है, लेकिन डिक्रीजिंग भी है, velocity positive but decreasing. Acceleration क्या होगा यहाँ पे देखो बी से लेके सी तक ए मैच कर रहा है ए वाला यू का साथ, मतलब क्या हो गया यहाँ पे? एक्सेलरेशन नेगेटिव हो गया, ठीक है ना। अभी यहाँ पे देखो सी से डी तक वेलोसिटी क्या है? डिक्रीजिंग है, मतलब वेलोसिटी होगा नेगेटिव।
अगर एक्सेलरेशन देखना है C से D तक, देखो मैच कर रहा है इस तरफ, मतलब ये क्या होगा, माइनस साइन, ठीक है। अभी देखो D से E तक A भी क्या है, वेलोसिटी डिक्रीजिंग है, और यहाँ पे एक्सेलरेशन क्या है, एक्सेलरेशन देखो इसका साथ मैच हो रहा है ऊपर वाला u का साथ, मतलब यहाँ पे एक्सेलरेशन पॉजिटिव होगा, ठीक है। ये जो साइन है इसको हम पैराबोला कहते हैं, ठीक है। मतलब कोई भी ग्राफ का अगर डबल डेरिवेटिव करके उसका कॉन्केविटी चेक किया जाए, ठीक है, तो जब ऐसे पैराबोला होता है, अपवर्ड पैराबोला, उसका साइन क्या होता है, पॉजिटिव, और डाउनवर्ड पैराबोला जब होता है उसका साइन क्या होता है, नेगेटिव, ठीक है। ओके, अभी हम लोग दूसरे प्रॉब्लम देखेंगे। यहाँ पे अभी देखो दूसरा वाला जो प्रॉब्लम है, find displacement of the body 2 second to 5 second, ठीक है, और ये है वेलोसिटी टाइम ग्राफ, ठीक है। यहाँ पे देखो ओरिजिन से स्टार्ट हुआ है, ओरिजिन से स्ट्रेट लाइन पास हो रहा है, मतलब कांस्टेंट वेलोसिटी है, ठीक है ना। यहाँ पे देखो 2 सेकंड में कितना दूर तक गया, 20, 5 सेकंड में कितना दूर तक गया, 50, ठीक है। हम लोग को उनको निकालना है 2 से लेके 5 का जो टाइम इंटरवल है, मतलब 2 सेकंड से लेके 5 सेकंड तक उसका डिस्प्लेसमेंट, मतलब डिस्प्लेसमेंट कितना होता है। यहाँ पे देखो वेलोसिटी टाइम ग्राफ का एरिया क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट। तो यहाँ पे इस जो पर्टिकुलर पोर्शन है, ये पर्टिकुलर पोर्शन का एरिया निकालना होगा, ठीक है। ये कौन सा फिगर फॉर्म कर रहे हैं, ट्रेपेजियम फॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका एरिया क्या हो जाएगा, area equal to half into sum of two parallel sides. तो यहाँ पे देखो कितना हो गया, 20, और यहाँ पे कितना है, 50 इंटू हाइट 2 से 5 तक, मतलब कितना है, 3। तो यहाँ पे क्या हो गया, हाफ 70 इंटू 3 35, मतलब 105 मीटर हो गया इसका डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालना है वेलोसिटी टाइम ग्राफ में देख लिया। ओके, अभी हम लोग देखेंगे तीसरे नंबर न्यूमेरिकल।
अभी यहाँ पे देखो 3 नंबर वाला जो प्रॉब्लम है, ठीक है, ये है वेलोसिटी टाइम का ग्राफ। यहाँ से क्या क्या फाइंड आउट करना है, फाइंड एवरेज वेलोसिटी निकालना है, एवरेज स्पीड निकालना है, find acceleration at all 4 interval, मतलब 0 से लेके 2 तक का एक्सेलरेशन क्या है, 2 से लेके तक 6 तक एक्सेलरेशन क्या है, 6 से लेके 10 तक एक्सेलरेशन क्या होगा और 10 से लेके 12 तक एक्सेलरेशन क्या होगा। हम लोग सभी जानते हैं वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप क्या होता है, एक्सेलरेशन, एरिया क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है ना। सबसे पहले ये जो पूरा
হয় কি হয় না? হ্যাঁ কি
एरिया है, यहाँ पे देखो दो सेगमेंट है, यहाँ पे एक तो सेगमेंट, यहाँ पे एक तो सेगमेंट है, दोनों सेगमेंट का एरिया हमको पहले निकाल लेना है, ठीक है ना। तो पहला सेगमेंट का मतलब एरिया 1 का एरिया क्या होगा, ट्रेपेजियम, मतलब half into sum of two parallel sides, 0 से लेके कितना दूर तक है, 8 तक, ठीक है। और
যোগ করতে বলেছে, মাত্রা যোগ।
ए वाला जो साइड है इसका क्या है, 2 से लेके 6 तक, मतलब टोटल 2 से लेके 6 तक कितना हुआ, 4
এখানে মাত্রা দেওয়া
इंटू हाइट, हाइट कितना है 10,
কোথায় মাত্রা
तो टोटल हो गया हाफ इंटू 12 इंटू 10, मतलब 60 स्क्वायर यूनिट, ठीक है। और एरिया 2 देखो, मतलब ए वाला पोर्शन ये एक्स एक्सिस का नीचे में है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हाफ इंटू बेस कितना है, 8 से लेके 12 तक, मतलब 4। हाइट कितना है, यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है, 10, हो गया 20 स्क्वायर यूनिट। अभी हम लोग जानते हैं एवरेज वेलोसिटी मतलब टोटल डिस्प्लेसमेंट। देखो यहाँ पे एरिया कितना हो गया 60, और ये नेगेटिव साइड में है मतलब 20, तो टोटल यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट होगा 60 माइनस 20 बाई टोटल टाइम कितना, 0 से लेकर 12 तक हो गया, तो हो गया यहाँ पे 40 बाई 12, ठीक है, मतलब 20 बाई मतलब 10 by 3 metre per second. ये क्या निकल गया? एवरेज वेलोसिटी हो गया, ठीक है ना, मतलब पहला वाला हो गया। दूसरा क्या निकालने के लिए दिया है यहाँ पे? एवरेज स्पीड, ठीक है ना। एवरेज स्पीड निकालने के लिए टोटल एरिया चाहिए। एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या है? टोटल डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता है, तो टोटल यहाँ पे देखो टोटल है 60 और यहाँ पे टोटल कितना है 20, ठीक है ना, तो दोनों मिल जाएगा। तो हो गया यहाँ पे 60 प्लस 20 बाई 12 हो गया यहाँ पे 80 बाई 12, मतलब 20 बाई 3 मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना। ये हो गया एवरेज वेलोसिटी और ये हो गया एवरेज स्पीड, ठीक है। यहाँ पे प्लस क्यों हुआ? क्योंकि डिस्टेंस कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता है, ठीक है ना। हो गया, इतना दूर तक हो गया। अभी क्या निकालना है? एक्सेलरेशन निकालना है चारों इंटरवल के लिए, ठीक है। तो इसको पहले लिख लो, pause the video and note it down. अभी देखो दूसरा में क्या है, 0 से लेके 2 तक, मतलब 0 यहाँ पे, 0 से लेके 2 तक। तो यहाँ पे वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप क्या होता है? एक्सेलरेशन मतलब स्लोप मतलब हम लोग tan theta लिख सकते हैं।
কাগজ কাগজ কয়াকার গ।
सो यहाँ पे tan theta मतलब change in y by change in x। तो यहाँ पे देखो y का कितना चेंज हो रहा है 10, और यहाँ पे x का 2, मतलब हो गया 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। 0 से लेके 2 तक का इंटरवल, मतलब यहाँ पे एक्सेलरेशन हो गया 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। यहाँ पे देखो मतलब ए वाला हो गया। अभी 2 से 6 तक, यहाँ पे देखो एक इंटरेस्टिंग चीज, 2 से लेके 6 तक ये जो लाइन है ये एक्स एक्सिस के साथ पैरेलल है, मतलब tan theta यहाँ पे क्या होगा 0 डिग्री, मतलब पूरा वैल्यू ही 0, मतलब एक्सेलरेशन यहाँ पे 0 होगा, ठीक है। अभी देखो 6 से लेके 10 तक, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक, मतलब देखो यहाँ पे डिक्रीजिंग हो रहा है, ठीक है ना। तो टोटल यहाँ पे tan theta equal to, यहाँ पे कितना मैग्नीट्यूड है 10 और यहाँ पे 10 और नेगेटिव स्लोप है, मतलब -20/4, मतलब हो गया -5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है ना। अभी आखिरी जो बचा हुआ है 6 से लेके 10 तक हो गया, ये है 6 से लेके 10 तक का जो टाइम इंटरवल है उसमें ये है एक्सेलरेशन। अभी 10 से लेके 12 तक, 10 से लेके 12 तक का जो टाइमिंग है इसमें एक्सेलरेशन क्या होगा, यहाँ पे देखो acceleration a equal to 10/2, ये क्या है इंक्रीजिंग है, मतलब हो गया 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है ना, हो गया। अभी यहाँ पे देखो चौथा नंबर जो फॉर्म प्रॉब्लम है ये है डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ। यहाँ पे क्या निकालना है, find velocity at the time interval 0 से लेके 2 तक, 2 से 4 तक, 4 से 6 तक का, मतलब हर एक इंटरवल में हमको वेलोसिटी निकालना है। यहाँ पे देखो डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ में स्लोप क्या होता है, वेलोसिटी, मतलब हर एक पॉइंट में हमको स्लोप निकालना है। सबसे पहले देखो 0 से 2 तक, मतलब ओरिजिन से स्टार्ट हो रहा है, इंक्रीजिंग है वेलोसिटी, ठीक है ना। तो यहाँ पे स्लोप क्या होगा, मतलब tan theta. देखो वर्टिकल कंपोनेंट कितना है 10 और हॉरिजॉन्टल कितना है 2, मतलब 5 मीटर पर सेकेंड हो गया पहले 0 से 2 तक का वेलोसिटी। अभी देखो 2 से 4 तक, यहाँ पे देखो वेलोसिटी एक्स एक्सिस के साथ पैरेलल है, मतलब वेलोसिटी यहाँ पे क्या होगा, मतलब स्लोप क्या है 0 है, tan 0 degree का वैल्यू कितना है 0, मतलब यहाँ पे वेलोसिटी क्या होगा 0 मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना, मतलब रेस्ट पे है। तीसरे नंबर पे देखो 4 से 6 तक, इस टाइम पे वेलोसिटी क्या है, मतलब tan theta निकालो, स्लोप निकालना है, मतलब ए वाला पोर्शन का स्लोप निकालना है। तो यहाँ से देखो 4 से 6 तक, मतलब ए वाला पोर्शन कितना हो गया 2, और ऊपर वाला हिस्सा देखो 10 से लेके 30 तक, मतलब 30 माइनस 10 by 6 minus 4 हो गया 20/2, मतलब 10 मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पे देख लो 4 सेकंड से 6 सेकंड तक में जो वेलोसिटी होता है क्या होता है, 10 मीटर पर सेकंड, ठीक है ना। ओके, अभी देखो ये जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम में बहुत ही ध्यान से गौर करो। यहाँ पे एक्स एक्सिस पे डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ है और वाई एक्सिस पे टाइम दिया हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ पे बताया गया है at what point velocity is maximum, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो ये देख के स्टूडेंट लोग थोड़ा घबरा जाता है, ठीक है ना। तो इसको कैसे करके हैंडल करना है, सबसे पहले स्लोप निकालो। स्लोप मतलब यहाँ पे देखो ये जो ग्राफ दिया हुआ है इसका स्लोप क्या होगा, कोई भी पॉइंट पे ले लो, dt ds, ठीक है ना। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं 1 बाई ds dt, ठीक है। तो स्लोप मतलब हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे 1 बाई ds dt मतलब क्या है, वेलोसिटी, ठीक है। मतलब यहाँ पे स्लोप के साथ वेलोसिटी क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, मतलब स्लोप और वेलोसिटी में इनवर्सली प्रोपोर्शनल मतलब क्या है, वेलोसिटी अगर बढ़ेगा तो स्लोप घटेगा, ठीक है। वेलोसिटी अगर कम होगा तो स्लोप इंक्रीज होगा, ठीक है ना। यहाँ पे बताया गया है मैक्सिमम वेलोसिटी क्या है, तो यहाँ पे देख लो this point पे स्लोप क्या है, 0, मतलब स्लोप है सबसे कम, मतलब वेलोसिटी क्या हो जाएगा मैक्सिमम, मतलब डी पॉइंट पे वेलोसिटी मैक्सिमम होगा, ठीक है। इसका करने का एक दूसरा उपाय भी है, जैसे यहाँ पे देखो टी और एस है, जब ऐसे करके इंटरचेंज कर देगा तब कैसे करके करोगे, यहाँ पे एक तो मिरर लगा दो, तो इसका जो इमेज होगा वही होगा एस और टी का ग्राफ, मतलब ए हो गया टी और ए हो गया एस। अभी ग्राफ होगा ऐसे, A A point, A B point, A C point, A D point. अभी देखो एक ग्राफ भी देख के तुम आराम से बता सकते हो मैक्सिमम वेलोसिटी कहाँ पे होगा, डी पे होगा, ठीक है।
मतलब दोनों मेथड ही इजी है, ठीक है। अभी दूसरे प्रॉब्लम देखते हैं। ये वाला प्रॉब्लम में देखो डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ दिया हुआ है, हमको निकालना है वेलोसिटी एट 3 सेकेंड पे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ए पॉइंट क्या है, 3 सेकेंड में ए पॉइंट तक गया है, मतलब एट 3 सेकेंड पे कितना एंगल बना रहा है। यहाँ पे देखो अगर टेंजेंट ड्रॉ किया तो 30 डिग्री एंगल यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है ना। मतलब at t equal to 3 second पर वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ का स्लोप क्या होता है, वेलोसिटी मतलब tan theta, यहाँ पे थीटा कितना है 30 डिग्री, मतलब tan 30 degree का वैल्यू कितना है 1/√3, ठीक है। अगर यहाँ पे क्वेश्चन पे दिया रहता at t equal to 5 second पर वेलोसिटी कितना होता, तो यहाँ पे देखो 5 सेकंड पे कौन सा पॉइंट हो रहा है, बी पॉइंट। बी पॉइंट में अगर कोई भी टेंजेंट ड्रॉ किया कितना एंगल हो रहा है 60 डिग्री, मतलब एट 5 सेकंड पे थीटा कितना हो रहा है 60 डिग्री, मतलब tan 60 degree का वैल्यू कितना है √3 हो गया। तो यहाँ पे देखो वेलोसिटी कितना हो गया, इतना मीटर पर सेकंड, और एट 5 सेकंड पर √3 मीटर पर सेकंड, ठीक है ना। अभी देखो एक दूसरे तरह का सवाल है, क्वेश्चन में दिया गया है a boy is thrown up, sorry a body is thrown up with velocity 10 meter per second and down back to its initial position। मतलब कोई भी एक तो बॉडी है जिसको 10 मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी से ऊपर छोड़ा गया है, मतलब एक बॉल है इसको ऊपर छोड़ा गया है जिसका इनिशियल वेलोसिटी कितना है 10 मीटर पर सेकेंड, और g यहाँ पे एज्यूम कर लेते हैं 10 metre per second square, acceleration due to gravity. तो अभी एक स्टेटमेंट से हम लोग को बनाना है, सबसे पहले डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अकॉर्डिंग टू काइनेटिक्स का जो इक्वेशन है हम लिख सकते हैं s equal to U T plus half A T square।
हम लोग साइन कन्वेंशन में क्या जानते हैं, कोई भी चीज़ अगर ऊपर जाए उसको हम पॉजिटिव लेते हैं और नीचे की तरफ होने से उसे हम नेगेटिव ले सकते हैं। तो बॉल को ऊपर की तरफ छोड़ा गया, मतलब इसको यहाँ पे पॉजिटिव ही लो। यू ऊपर की तरफ छोड़ा गया, मतलब यू भी पॉजिटिव होगा। यू कितना दिया हुआ है, 10 t plus half acceleration कितना है, -10, ठीक है, और t square. ये माइनस क्यों हुआ, क्योंकि ग्रेविटी हमेशा बॉल को नीचे की तरफ खींचता है, इसलिए जी नीचे की तरफ होता है हर टाइम, मतलब अर्थ कोई भी ऑब्जेक्ट को अपने सेंटर की तरफ खींच लेते हैं। तो यहाँ पे s equal to कितना हो गया, 10t minus 5t square, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये जो इक्वेशन बन गया ये क्या है, minus t square plus 10t। इसको रीअरेंज करके लिख सकते हैं। इसको अगर कंपेयर करें पैराबोला का इक्वेशन के साथ, तो यहाँ पे देखो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गया। क्वाड्रेटिक इक्वेशन मतलब उसका ग्राफ क्या होगा, पैराबोला। और यहाँ पे देखो टी स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, माइनस है, मतलब इसका जो पैराबोला का ग्राफ होगा उल्टा कटोरी होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो ग्राफ होगा वो दिखने में ऐसा होगा, ठीक है, 0, ठीक है। तो कितने टाइम पे जाके यहाँ पे 0 हो जाएगा, वही चेक करना है, 1 और यहाँ पे देखो 2, कैसे करके 2 मिला देखो, यहाँ से -5t को कॉमन ले लो, तो यहाँ पे क्या हो गया t minus 2, पूरा टर्म को अगर 0 कर दो तो t equal to कितना निकल के आ गया, 2 निकल के आ गया ना। और जब टाइम 1 सेकेंड होगा, मतलब 1 सेकेंड में ये बॉल ऊपर के तरफ पहुंच जाएगा, मतलब मोमेंटरी रेस्ट में चला जाएगा 1 सेकेंड में, उसके बाद वो नीचे गिरेगा, ठीक है ना। ये क्या हो गया, ये डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ हो गया। अभी इसी स्टेटमेंट से हम लोग को निकालना है, क्या निकालना है, distance time graph.
हम लोग पहले ही जानते हैं डिस्टेंस कभी भी नेगेटिव में नहीं होता है। तो यहाँ पे क्या है डिस्टेंस, तो स्टार्ट तो होगा यहाँ से यहाँ तक, उसके बाद ये तो यहाँ पे देखो डिस्प्लेसमेंट के लिए नीचे की तरफ आ रहा था, लेकिन डिस्टेंस कभी भी नेगेटिव नहीं होता है, मतलब ये फिर से ऊपर ड्रॉ हो जाएगा, ठीक है ना। ये क्या है, मैक्सिमम एच मैक्स है और यहाँ पे डबल हो जाएगा यहाँ पे, मतलब मिरर इमेज हो जाता है। डिस्टेंस के टाइम पे ये मिरर इमेज, ये वाला जो पोर्शन नेगेटिव होता है इसको उल्टा कर दिया तो ऐसा हो जाएगा। This is a mirror image, ठीक है ना। अभी इसी स्टेटमेंट से हम लोग को निकालना है वेलोसिटी टाइम ग्राफ। कैसे करके निकालेंगे देखो, pause the video and note it down. अभी यहाँ पे देखना है वेलोसिटी टाइम ग्राफ निकालना है, तो यहाँ पे पहले फॉर्मूला देख लो क्या है, v equal to u plus a t। U कितना था 10 और एक्सेलरेशन कितना है माइनस टी, तो यहाँ पे हो गया 10 माइनस टी, ठीक है। मतलब ये स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन हो गया, लेकिन इसका स्लोप क्या है, नेगेटिव है। स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन क्या है, y equal to mx plus c, m क्या है, स्लोप है। इसको अगर कंपेयर किया जाए तो स्लोप कितना हो गया -10, मतलब इसका ग्राफ ऐसे होगा, ठीक है ना। क्लियर हो गया। ये है वेलोसिटी टाइम ग्राफ। अभी यहां से स्पीड का निकालना है, स्पीड और टाइम का ग्राफ एज it is होगा। यहाँ पे देखो वेलोसिटी यहाँ पे नेगेटिव में आ रहा है, लेकिन स्पीड नेगेटिव नहीं हो सकता है, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक तो पॉजिटिव होगा, उसके बाद फिर मिरर इमेज ऐसा हो जाएगा, ठीक है ना। क्लियर हुआ ये वाला सवाल। और कितने टाइमिंग पे होगा, यहाँ पे देखो t equal to 0 और यहाँ पे क्या t equal to 1 पे मोमेंटरी रेस्ट में चला जाएगा, और डिस्टेंस तो नेगेटिव नहीं होता है, मतलब ये वाला पॉइंट 2 सेकंड में पहुंच जाएगा, ठीक है। मतलब एक स्टेटमेंट से हम लोग कैसे बहुत सारे ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं वो देख लिया, ठीक है ना।
ये वाला सवाल देखो, ग्राफ में क्या दिया हुआ है, वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट ग्राफ। ऐसे टाइप में जो ग्राफ होता है वो ग्राफ स्टूडेंट लोग को थोड़ा डिफिकल्ट लगता है। तो सबसे आसान तरीका है, कोई भी अगर ग्राफ दिया रहा है, कोई भी उल्टा पुल्टा graph, velocity displacement, displacement velocity, सबसे पहले जो निकालना है वो क्या निकालना है, स्लोप निकालना होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो स्लोप कैसे करके यहाँ पे निकालेंगे। यहाँ पे देखो डिक्रीजिंग है, मतलब dVds क्या होगा यहाँ पे 20 by 50 minus, मतलब -2/5। तो ए वाला जो ग्राफ है वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट का, उसका स्लोप क्या हो गया, -2/5। यहाँ पे हमको क्या मांगा है, acceleration when s equal to 0। Okay, acceleration का जो फॉर्मूला होता है वो हम जानते हैं v dot dvds। यहाँ पे देखो वेलोसिटी कितना है s 0 पर, मतलब यहाँ पे जब s 0 तो वेलोसिटी कितना है 20। और यहाँ पे देखो dvds मतलब स्लोप कितना निकल के आ गया, -2/5। तो यहाँ पे हो गया -8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है ना। देखो ये वाला सवाल देख के थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है। यहाँ पे देखो y axis पे क्या है, वेलोसिटी का स्क्वायर, और यहाँ पे क्या है, डिस्प्लेसमेंट। ऐसे ग्राफ में तुमको निकालने के लिए दिया है find acceleration of the body at s equal to 0, मतलब this point पर एक्सेलरेशन क्या होगा। सबसे पहले बोल दिया कोई भी ग्राफ का सवाल, सबसे पहले क्या निकाल लो, ग्राफ का स्लोप निकाल लो। देखो स्लोप क्या है, डिक्रीजिंग, और यहाँ पे क्या है, ऑब्ट्यूज एंगल, मतलब माइनस तो हो गई 20/50 -2/5, ये क्या हो गया, स्लोप निकाल के आ गया, ठीक है। उसके बाद स्लोप मतलब क्या जानते हो तुम, dv square by ds, इसे भी हम स्लोप कह सकते हैं। ये देखो स्लोप का जो फॉर्मूला है क्या है, dy dx। y के जगह पे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, v square, लेकिन यहाँ पे s है, मतलब इसको हम डेरिवेटिव नहीं कर सकते हैं। तभी इसको डेरिवेटिव कर सकते हैं जब यहाँ पे वेलोसिटी रहेगा, मतलब वेलोसिटी का रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर सकते हैं। तो यहाँ पे चेन रूल अप्लाई करो, तो d v square dv dot dv ds। यहाँ पे देखो इसको बैलेंस कर दिया। अभी इसको तुम डेरिवेटिव कर सकते हो, तो डेरिवेटिव करके क्या मिल जाएगा, यहाँ पे v square का डेरिवेटिव क्या होता है, 2 इंटू we, यहाँ पे देखो dv ds। तो यहाँ पे और एक चीज देखने के लिए है, यहाँ पे देखो v dot dv ds क्या होता है, एक्सेलरेशन होता है, मतलब 2a। तो यहाँ पे देखो स्लोप इक्वल टू क्या निकल के आ गया, 2a, ठीक है ना। स्लोप का वैल्यू कितना है, -2/5 इक्वल टू 2a। यहाँ पे 2 2 कैंसिल, सो एक्सेलरेशन हो गया -1/5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है ना। मतलब कोई भी डिफिकल्ट ग्राफ रहे उसका सबसे पहले जो स्टेप है उसका स्लोप निकालना है, ठीक है ना। तो कोई भी डिफिकल्ट ग्राफ आसानी से हो जाएगा, ठीक है। और एक तो डिफिकल्ट सवाल देखते हैं। यहाँ पे देखो ये वाला सवाल देख के ही थोड़ा डर लग जाता है। यहाँ पे देखो y axis में क्या है, रूट v, और x axis में क्या है, s, मतलब डिस्प्लेसमेंट। तो क्या निकालना है, यहाँ पे एक तो कर्व दिया हुआ है, एक कर्व में कोई भी एक तो पॉइंट है A, इस A point में एक्सेलरेशन मतलब इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन क्या होगा वही निकालना है। तो तुमको देखने का जरूरत नहीं है क्या निकालने के लिए दिया हुआ है। सबसे पहले कोई भी ग्राफ का क्या करना पड़ता है, स्लोप निकाल लो। तो A point का स्लोप क्या होगा, 37 डिग्री एंगल पे हॉरिजॉन्टल के साथ है, मतलब tan 37 degree, यही क्या है, स्लोप है। तो tan 37 का वैल्यू कितना है, 3/4, ठीक है ना। अभी एक ग्राफ का स्लोप निकालो, तो स्लोप इक्वल टू हम a भी लिख सकते हैं, d root v by d s, ठीक है। यहाँ पे देखो इसको अगर डेरिवेटिव करना है, रूट we को हम लिख सकते हैं v to the power half, तो v का रिस्पेक्ट में ही डेरिवेटिव करना होगा dv, और यहाँ पे बैलेंस कर दो dv ds, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देखो इसका डेरिवेटिव अगर करोगे तो ये जो पावर है सामने में आ जाएगा हाफ, Root v हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है ना, इंटू dv ds। देखो इसको अगर फॉर्मूला में लाना होगा तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं, यहाँ पे v by v। देखो यहाँ पे v और v cancel हो जा रहा है, ठीक है ना, मतलब इसका कोई मायने नहीं रखता है, लेकिन ये फॉर्मूला में इसको हम यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो v dv ds को हम एक्सेलरेशन कह सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं a 2 into v root over v मतलब v to the power half, और यहाँ पे पावर कितना है 1, मतलब हाफ प्लस 1 कितना हो जाता है 3/2, obviously v to the power, ठीक है ना। तो एक्सेलरेशन क्या हो गया यहाँ पे, acceleration equal to cross multiply कर दो, 2 into v to the power 3/2 into slope, ठीक है ना। तो 2, यहाँ पे v का वैल्यू कितना होगा, यहाँ पे देखो रूट v का वैल्यू 2 है, तो v का वैल्यू क्या होगा, स्क्वायर कर दो मतलब 4, 4 को हम यहाँ पे v के जगह पे लिख देते हैं, 4 मतलब 2 स्क्वायर, और यहाँ पे देखो 3/2, स्लोप कितना, स्लोप 3/4, यहाँ पे 2 और 2 कैंसिल, तो यहाँ पे हो गया 2 इंटू 2 क्यूब मतलब 8 इंटू 3/4, यहाँ पे टोटल कुल मिला के हो गया 12 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है ना, हो गया acceleration, instantaneous acceleration at A पे कितना हो गया 12 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। मतलब कोई भी डिफिकल्ट ग्राफ रहे तो सबसे पहले क्या निकालना है, स्लोप निकालना है, ठीक है ना। Okay, thank you.